asslam o alaikum, welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हैं फ्रेंड्स आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ स्नैक्स की रेसिपी। आप थोड़े से आलू से घर में इतने ज़्यादा स्नैक्स रेडी कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से, ज़रा भी मुश्किल नहीं है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने हाफ़ के जी आलू लिए, उनको ऐसे क्यूब्स की शक्ल में काट के उनको पानी में डालकर उबलने के लिए रख दिया। ऐसे ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करना पड़ता, इसलिए इजी तरीका है, इसलिए हमने ऐसे ही बॉयल कर लिए। जब आलू हमारे बॉयल हो चुके हैं, अब हम उनको निकाल लेंगे टोकरी में। अच्छे से इनका पानी जो है वो निकल चुका है। अब हम इसको बॉल में डाल के अच्छे से मैश कर लेते हैं। अब मैश करने के बाद हमने इसमें ऐड किया हाफ कप कॉर्नफ्लोर, फिर हाफ कप हमने हाफ से थोड़े ज़्यादा हमने ब्रेड क्रम्स डाले हैं, वन टीस्पून नमक, टू टू टीस्पून नमक, या फिर आप अपनी चीज़ के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। वन टीस्पून लाल मिर्च, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च और हाफ टी स्पून हल्दी और टू टेबल स्पून हमने डाला है ऑयल का। डाल के इसको फिर हमने अच्छी तरह से मिक्स किया। इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिक्स करते जाएं, हल्के हल्के हाथों से। फिर हमने इसमें मज़ीद धनिया और वन टीस्पून chicken powder add किया और फिर दोबारा से इसको अच्छी तरह से मैश किया। साथ में इसकी जो गुठलियां हैं वो हम इसको उनको मिटाते जाएंगे। तो तब तक जब तक हम लोग इसको मिक्स कर रहे हैं तब तक आप लोग अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर दें कि क्या आपके भी स्नैक्स घर में इसी तरह के बने हैं। हमें तो इनका बहुत मज़ा आया था। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, हम इनको अब सेट होने के लिए दस से पंद्रह मिनट तक फ्रीज़र में रख देते हैं। फिर हम इसके ऐसे लंबे गोल गोल शक्ल के हम इसके स्नैक्स बना के रेडी कर लेते हैं। फिर हम इनको अब छोटे छोटे हिस्सों में काट लेते हैं और हम इनको ऐसे ही, हमने इस पर कोई चीज़ नहीं लगानी, कोई अंडा नहीं लगाना, कोई ब्रेड क्रम्स नहीं लगाने, बिल्कुल ऐसे ही इसको प्लेन घी गरम करके हमने फ्राई करना है। और याद रहे कि आपका घी जो है वो बहुत अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। अगर आप ठंडे घी में डालेंगे तो ये सारे ख़राब हो जाएंगे। इनको ठंडे घी में बिल्कुल नहीं डालना, सही गर्म घी में इनको फ्राई करना है। तो माशाल्लाह से हमारे जो स्नैक्स हैं वो बहुत अच्छे से बन के रेडी हो गए हैं और ये बिल्कुल टूटेंगे भी नहीं। बहुत अच्छे ये स्नैक्स बन के रेडी हुए हैं। ये हेल्दी भी हैं, बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी, सभी इसको बड़े शौक से खाएंगे। बच्चों को लंच बॉक्स में दें, बच्चों को नाश्ते में दें, ये बहुत ही हेल्दी हैं, इसमें कोई हार्मफुल मसाला जात नहीं है। तो आप लोग घर में इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।